Hello champions, welcome back to let's score 100। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो है print culture and the modern world. दोस्तों ये जो चैप्टर है वो CBSE BOARD के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एंड uh, मुझे पता है कि इस चैप्टर में आप लोगों को wood block printing क्या होती है एंड accordion book क्या होती है, इसको समझने में बहुत मुश्किल होती है, right. But I assure you, आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए, आपका ये जो दोनों प्रॉब्लम है बिल्कुल आज दूर हो जाएगा। एंड इस तरीके से मैं आज इस चैप्टर को समझाऊंगा एक कहानी के तरह कि आपको मजा आ जाएगा। बट आप लोग, शर्त यही रहेगी, आप लोग ध्यान से इस वीडियो को देखिए और सुनिए, पेन और पेपर लेके जरूर बैठिए। और आइए इसी के साथ शुरू करते हैं। तो हमारा आज का टॉपिक, बेसिकली आज का हमारा जो चैप्टर है वो है print culture and the modern world, right. So basically this chapter talks about कि जो print culture है उसने जो आज का Modern world है इसके, इस Modern world के मेकिंग में प्रिंट ने क्या कंट्रीब्यूशन किया है। प्रिंट का, let me tell you, print का बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूशन है इस Modern world के बनने में, राइट। आज हमें लगता है कि यार हम प्रिंट को इतनी वैल्यू नहीं दे पाते हैं क्योंकि हमें लगता है कि चीजें आ, हमेशा से ऐसे रही हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। प्रिंट से पहले भी एक दुनिया थी, राइट। हम उसके बारे में भी पढ़ेंगे। एंड फिलहाल आइए देखते हैं कि इस चैप्टर में क्या कुछ है। तो पहला जो पॉइंट है वो यही है, हमारी बुक में भी लिखा है, can we imagine a world without printed matter. आप बताएं, क्या हम विदाउट प्रिंटेड मैटर के इस दुनिया की कल्पना कर सकते हैं? हाँ हाँ, आपसे ही पूछ रहा हूं, आप बताएं। नहीं, बिल्कुल नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि जैसे ही हम सुबह उठते हैं हमें मिल्क की जरूरत पड़ती है और मिल्क के पैकेट पे प्रिंट होता है कि ये फुल क्रीम है या टोन्ड है, डिपेंडिंग ऑन आवर रिक्वायरमेंट हम ले सकते हैं। पैसा भी लिखा होता है और डेट भी लिखी होती है, एक्सपायरी डेट। अगर प्रिंटेड ना हो, अगर इस मिल्क के पैकेट में प्रिंट ना हो तो क्या हम आ, अपना डिसीजन अच्छे से ले पाएंगे? हमें पता ही नहीं चलेगा कि हमें एक्सपायरी मिल्क मिल रहा है या उसकी प्राइस क्या है, राइट, या कौन सी टाइप का मिल्क लेना है। दूसरी चीज, हमारे ब्रेकफास्ट का एक बहुत ही जरूरी पार्ट है ब्रेड। हमें होल व्हीट ब्रेड चाहिए या मल्टीग्रेन ब्रेड चाहिए, या उसकी एक्सपायरी डेट क्या है, बिना प्रिंट प्रिंटेड मटेरियल के पॉसिबल है? नहीं, नहीं पॉसिबल है, राइट। उसी तरीके से देखिए, हमारी, आपकी और मेरी जनरेशन तो व्हाट्सएप वाली है, इंटरनेट वाली है, हम लोग गूगल से न्यूज़ देखते हैं। बट आप अपने दादाजी को और पापा जी को अगर आप देखें तो इनकी सुबह की शुरुआत।
न्यूज़पेपर एंड चाय के साथ ही होती है। तो न्यूज़पेपर क्या बिना प्रिंटिंग के पॉसिबल है? Not at all. और सबसे पहले जो महत्वपूर्ण बात है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, क्या हम बिना प्रिंट के नोट की कल्पना कर सकते हैं? प्रिंटेड करेंसी बिना प्रिंट के इसकी क्या पॉसिबिलिटी है? Not at all, right. और कभी-कभी आप लोगों ने एक्सपीरियंस किया होगा ये जो करेंसी है, अगर इसके जो, इसकी जो प्रिंटिंग हुई है, अगर इसकी प्रिंटिंग कट जाए या फट जाए तो शॉपकीपर लेने से मना कर देता है। It highlights the value of print. इसी के साथ मतलब इसके अलावा और भी ढेर सारे एग्जाम्पल हैं। हाँ, ये तो मैं भूल ही गया, ये देखिए आधार कार्ड, राइट। जब आप लोगों का बोर्ड, CBSE BOARD का रजिस्ट्रेशन हो रहा था क्लास नाइन्थ में, तो आधार कार्ड, आधार कार्ड भी तो प्रिंट ही होता है ना, राइट। उसके बाद जब आप लोग चिप्स खरीदने जाते हो तो आप कहते हो ना कि हमें, आ, कभी बोलते हो आप हमें टोमेटो फ्लेवर चाहिए या गार्लिक फ्लेवर चाहिए, बिना प्रिंटेड मैटर के क्या आप ये डिसीजन ले पाते? बिल्कुल नहीं ले पाते, है ना। तो एंड ये लास्ट में ये इसको देख करके कुछ याद आ रहा है आप लोगों को, राइट? मन में कुछ ख्याल आया? आपका भी टाइम आएगा, अभी अच्छे से पढ़ाई करिए, राइट। चलिए अगली स्लाइड पे मूव करते हैं और देखते हैं कि क्या कुछ है। इसके अलावा और भी ढेर सारी बातें हैं, जैसे कि अब देखिए हमारा हैप्पी न्यू ईयर आने वाला है, और जैसे हैप्पी न्यू ईयर आता है हम लोग न्यू ईयर की डायरीज लेते हैं, न्यू ईयर की डायरीज में अपने रेजोल्यूशन लिखते हैं न्यू ईयर के। और नॉट ओनली दैट, इसके अलावा हमारा जो गवर्नमेंट होती है न्यूज़पेपर में सर्कुलर निकालती है। जैसे इस, इस पर्टिकुलर सर्कुलर में अरविंद केजरीवाल जी बोल रहे हैं दिल्ली वालों को कि भाई पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा दिल्ली में बढ़ जाता है, इसलिए दीपावली पे पटाखे आ, मत फोड़ें आप बजाएं, राइट। तो गवर्नमेंट का भी जो सर्कुलर आता है न्यूज़पेपर के माध्यम से, राइट, या पोस्टर्स के माध्यम से, क्या न्यूज़पेपर्स एंड पोस्टर्स की कल्पना हम विदाउट प्रिंटेड मैटर कर सकते हैं? Not at all, not at all, right. तो this much is enough to explain the you know importance of printed matter, right. चलिए अब देखते हैं हमारे एनसीईआरटी में क्या-क्या दिया हुआ है। पहला पॉइंट है we take for granted this world of print. आज हमें लगता है कि हमेशा से दुनिया ऐसी रही होगी, बट हमेशा से दुनिया ऐसी नहीं थी, राइट। अभी देखेंगे। And often forget that there was a time before print. Before print क्या होता था मैं आपको समझाता हूं। पहले गुरुकुल हुआ करते, चलो केवल चूंकि आप लोग स्टूडेंट हैं पढ़ाई लिखाई की बात करते हैं। आज आप लोगों के पास पेन है, पेपर है, आप लोग लिखते हैं, आंसर एग्जाम में आंसर लिखते हैं, नोटबुक तैयार कर तैयार करके रखते हैं, टीचर को चेक कराते हैं, उसके भी मार्क्स मिलते हैं इंटरनल असेसमेंट के, right. But there was a time Gurukul हुआ करते थे, जैसे लॉर्ड कृष्णा या लॉर्ड रामा अपने गुरु के यहाँ गुरुकुल में पढ़ने गए थे, तो वहां पे क्या तो गुरु ओरल बोल के पढ़ाते थे और स्टूडेंट्स, आप जैसे स्टूडेंट्स लॉर्ड रामा और लॉर्ड कृष्णा भी थे, वो लोग मेमोराइज करते थे सारी बातों को, बिकॉज लिखने के लिए आ, पेन और paper, actually pen paper available नहीं था उस समय, राइट? पेन और पेपर दोनों अवेलेबल नहीं था, तो टीचर ओरली पढ़ाते थे और स्टूडेंट्स उसे मेमोराइज कर लेते थे और ओरल एग्जाम भी हो जाता था। आप लोग कहेंगे सर बहुत अच्छा जमाना था, न लिखने की झंझट न पढ़ने की झंझट, जमाना वास्तव में अच्छा था, लेकिन आज का जमाना ज्यादा अच्छा है। चलिए देखते हैं दूसरा। We may not realise that print itself has a history which has in fact shaped our contemporary world. Print, print का, प्रिंटेड मैटर्स का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है आज की जो मॉडर्न दुनिया हमें दिखती है उसको बनाने में, right. What is this history? Print की भी एक हिस्ट्री है, जैसा कि आप लोग अभी हम लोग इसी चैप्टर में आगे पढ़ेंगे कि print you know China से शुरू हुआ, पहले Japan गया, फिर उसके बाद print को चाइना से मार्को पोलो लेके इटली गए, फिर इटली आप लोग जानते हैं यूरोप की कंट्री है, फिर पूरे यूरोप में फैल गया, फिर यूरोप से you know जो पोर्चुगीज मिशनरी थे तो print वहां से पोर्चुगीज मिशनरी यूरोप से print को लेकर के हमारे यहाँ सबसे पहले गोवा में आए सिक्सटीन सेंचुरी के मिड में, है ना, वो भी हम लोग पढ़ेंगे, अभी उस पर ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे। When did printed literature begin to circulate, हम लोग इसके बारे में भी पढ़ेंगे। How has it helped create the modern world, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। चलिए फटाफट अगली स्लाइड पे मूव करते हैं और देखते हैं क्या कुछ है। और हम लोग पढ़ाई करने के साथ साथ ये भी देखेंगे कि किस टॉपिक पे क्या क्वेश्चन बनेगा, तो इसलिए आप लोग पेन पेपर भी लेके बैठे, है ना। आइए देखते हैं। तो पहले हम लोग क्या पढ़ने जा रहे हैं। In this chapter we will look at the look at the development of print from its beginning in East Asia. इसमें तीन कंट्रीज फेमस हैं, आप लोग ध्यान दे लीजिए, China, Japan and Korea, right. Its expansion to Europe and Europe से फिर इंडिया, अभी तो जैसा कि हम लोगों ने अभी पिछली स्लाइड में डिस्कस किया। नाउ अब देखते हैं ये वाला point. We will understand the impact of the spread of technology. ये जो print टेक्नोलॉजी का स्प्रेड हुआ उसकी वजह से सोशल लाइफ्स एंड कल्चर्स, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप लोग ध्यान से सुनिए, अभी एक्सप्लेन करता हूं। Change with the coming of print. अब print आने की वजह से क्या हुआ दोस्तों, आप लोग जानते हैं हमारी हमारी कंट्री में कस्टम ऑफ सती था। कस्टम ऑफ सती आप लोग जानते हैं, जिसमें you know अगर किसी लेडी का हस्बैंड डाई कर जाता था तो उस वाइफ को भी हस्बैंड के पायर में जला देते थे, राइट। कितनी कितनी मतलब कितनी आ, मतलब बैकवर्ड टाइप की मेंटेलिटी थी। print आने की वजह से लोगों में अवेयरनेस, राजा राम मोहन रॉय ने एंड भी ईश्वरचंद विद्यासागर लोग जैसे लोगों ने लोगों को अवेयर करना शुरू कर अवेयर करना शुरू किया कि भाई ये कस्टम गलत है। और जो कास्ट कास्ट सिस्टम हमारी कंट्री की है वो बहुत ही इनजस्टिस वाली सिस्टम है, जाति प्रथा, कास्ट सिस्टम। तो print के आने से धीरे धीरे लोगों में अवेयरनेस फैलने लगी, है ना, कि कास्ट को लेकर के जो नैरो थिंकिंग थी लोगों की उसमें भी सुधार आने लगा। रिलीजन को लेकर के जो नैरो माइंडेडनेस थी लोगों के बीच में, जब थॉट्स का गिव एंड टेक हुआ तो लोगों को एक दूसरे के विचार, जो सोशल रिफॉर्मर्स थे उनके विचार सुनने को मिले, तो लोगों के माइंडसेट में चेंज आया। सो बेसिकली है ना, सोशल लाइफ, वीमेन वीमेन की लाइफ में बहुत इसका पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ा है ना। हम लोग डिटेल में इस पर भी पढ़ेंगे जब इंडिया आ, वाला पोर्शन पढ़ेंगे प्रिंट में। तो सबसे पहले अब हमारा जो पहला क्वेश्चन बनेगा वो आ चुका है यहाँ पे। हम लोग पढ़ने वाले हैं the first printed books, right. पहले इसे पढ़ेंगे फिर देखेंगे क्या क्वेश्चन बनेगा। पहला पॉइंट है हमारा, the earliest kind of print technology was developed in China, China, Japan and Korea. जैसा इसमें पहले ही लिखा हुआ है, ये ईस्ट एशियन कंट्रीज हैं, राइट। अच्छा, ये क्या था, अभी हम लोग इसे लाइव करके भी देखेंगे कि wood block printing कैसे होते हैं, मैंने सारा मटेरियल रखा हुआ भी देखेंगे। So this was a system of hand printing. Hand printing होती थी, हाथ से छपाई होती थी। कैसे होती थी अभी हम लोग ये भी देखेंगे। फ्रॉम एडी, ये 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 ईयर आप लोग याद करिए, from AD 594 onwards books books in China were printed by rubbing paper. Paper का इन्वेंशन भी चाइना में हुआ था, against the inked surface of wood blocks. इसे करके अभी हम देख ही लेते हैं, दिखाता हूं आप लोगों को एक मिनट। ये देखिए, ये वुड का तो नहीं है, ये रबर का है, लेकिन इस पे लेटर्स कार्व किए गए हैं, राइट। अब इसमें मैं इंक अप्लाई करता हूं, इस पे मैं इंक अप्लाई कर चुका हूं और अब इसके अगेंस्ट इसके अगेंस्ट ये देखिए पेपर हो गया, इस पे लेटर्स कार्व्ड हैं ऑलरेडी। अब इसमें मैंने इंक अप्लाई कर लिया है। अब इसको ये देखिए, ये मैंने ये इम्प्रिंट कर दिया। ये देखिए, शायद आप लोगों को दिख रहा हो, बहुत छोटा है, है ना। ये मैंने एनग्रेव कर दिया, रब कर दिया है, है ना। एक बार फिर से रब करते हैं और फिर आप लोगों को दिखाता हूं मैं। ये देखिए इंक्ड सरफेस है, है ना। वुड ब्लॉक नहीं, ये रबर का है, बट समझने के लिए काफी है। सपोज इसको थोड़े समय के लिए आप वुड मान सकते हैं, इस पे लेटर्स की कार्विंग हुई है, है ना। अब देखो इस पे हम इसको ये कर दिया, अब ये प्रिंट हो गया, राइट। तो इस तरीके से वुड ब्लॉक से प्रिंटिंग होती थी, राइट। अब इसमें प्रॉब्लम ये होती थी, जैसे कि मैंने आप लोगों को समझाने के लिए अभी देखिए जो मैंने प्रिंट किया, ये देखिए इस तरफ इस तरफ मैंने प्रिंट किया, लेकिन ये देखो इंक स्पिल होकर के देखिए दूसरी तरफ भी थोड़ा थोड़ा आ गई है, राइट। अब आ गया कॉन्सेप्ट ऑफ accordion book. यहां पे देखिए ऑलरेडी मैंने कुछ आ, प्रिंट करके देखा हुआ था, इसका देखिए इंक जो है स्पिल होकर दूसरी तरफ आ गई। अगर अब मैं इस तरफ यानी इस तरफ तो मैंने प्रिंट किया ही है, राइट। अगर मैं इस तरफ भी प्रिंट कर दूंगा तो क्या होगा, बिल्कुल सब कुछ बहुत खराब हो जाएगा, दिखेगा नहीं। इसलिए अब accordion बुक कैसे बनती थी देखिए, समझने की कोशिश करिए, बहुत ही आसान है। ये देखिए, एक ये वो रब करके मैंने प्रिंट कर दिया, एक ये मैंने प्रिंट कर दिया। अब देखिए दोनों तरफ, यहां भी, यहां भी इंक स्पिल हो गई है, इस पेज पे भी, इस पेज पे भी, राइट। अब क्या करते हैं, अब देखिए इस तरफ से दिख रहा है, अब दोनों पेजेस को हम ऐसे ले लेंगे, राइट। ऐसे लेने के बाद अब इसकी सिलाई कर देंगे, यहां से इसकी सिलाई, यहां से इसकी सिलाई कर देंगे, यहां से इसकी सिलाई कर दें, यहां से सिलाई कर दें। अब क्या होगा, देखो ये एक पेज बन गया बुक का, दूसरा ये पेज बन गया बुक का, राइट। इस तरीके से accordion बुक्स हुआ करते थे, राइट। अच्छा, दोनों तरफ हम प्रिंट क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि आज जितनी अच्छी पेपर की क्वालिटी हमें मिल रही है या इंक की क्वालिटी मिल रही है, उस समय इंक की क्वालिटी और पेपर की क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं थी, इसलिए वो लोग दोनों तरफ, अब देखिए जैसे सिमट करके आज के जमाने में भी देखो इंक सिमट करके दूसरी तरफ आ गई है, इसमें भी आ गई है, तो इस तरह से स्टिच करके करते थे और ये होती थी हमारी accordion बुक। आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा है। दोस्तों, आप लोगों को अगर समझ में आ रहा है, आपको मजा आ रहा है, तो please subscribe let's score 100 and video को लाइक करना मत भूलना। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। अब देखिए आगे यही लिखा है इसमें, as both sides of the thin porous, ये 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 कीवर्ड आप नोट कर लिए, थिन एंड पोरस। उस समय का पेपर थिन और पोरस होता था, sheet could not be printed, है ना, क्योंकि इंक स्पिल हो जाती जैसा अभी मैंने करके दिखाया। Traditional Chinese, traditional Chinese accordion book was folded and stitched at the sides, जैसा अभी मैंने आप लोगों को करके दिखाया, राइट। और पांचवा पॉइंट क्या है, superbly skilled craftsman could duplicate with remarkable accuracy the beauty of calligraphy. Calligraphy क्या होती है? Calligraphy is art of writing, which is art of writing, and art of writing must be beautiful and stylish. आप लोग अगर ध्यान दें, आपकी क्लास में कोई ना कोई ऐसा आपका क्लासमेट होगा जो कि बहुत अच्छी राइटिंग लिखता होगा, राइट। तो उसको आ, आज भी हम लोग अच्छी राइटिंग लिखने के लिए कैलीग्राफी की ट्रेनिंग लेते हैं लोग। सो बेसिकली हम लोगों ने क्या देखा, हम लोगों ने accordion बुक क्या होती है समझ गए आप लोग, है ना। इंक wood block होती थी, उस पर लेटर्स कार्व्ड होते थे, उस सरफेस को इंक्ड किया जाता था, फिर पेपर के अगेंस्ट रब कर देते थे, वो प्रिंट हो जाता था, है ना। अब चूंकि इंक दूसरे साइड स्पिल हो जाती थी तो दोनों तरफ प्रिंटिंग नहीं हो सकती थी और साइड्स को सिल देते थे, जैसे मैंने अभी करके दिखाया। आई होप आप लोगों को समझ में आया, राइट। इस पर क्वेश्चन क्या बन सकता है? इस पर क्वेश्चन ये बन सकता है, डिस्कस wood block printing, और ये आपका थ्री मार्कर होगा, राइट। चलिए now will move to the next slide.
ये यहाँ पे आप लोग देख भी सकते हैं, यहाँ पे एक पिक्चर लगी हुई है, ये देखिए ये वुड ब्लॉक है। ये देखो चाइनीज में, चाइनीज मुझे नहीं आती, अगर आप में से किसी को चाइनीज आती है तो आप पहचान सकेंगे। अब ये ये ओरिजिनल था, इस पर इंक अप्लाई करके ये देखो प्रिंट हुआ है, राइट। तो इस तरीके से ये छपा हुआ है, है ना। और उसके बाद देखिए जैसे हम लोगों ने accordion बुक डिस्कस किया है, ये देखिए ये इसका एक पेज हो गया, ये एक पेज है, राइट। इस पे देखिए लेटर्स प्रिंट है, लेकिन इसके पीछे वाला other side of opposite side of it, या जैसे इसको आप देखिए, राइट, ये प्रिंटेड है, इसके अपोजिट साइड ब्लैंक है, है ना। तो इस तरीके से जो बुक्स होती है सारे पेपर्स को फिर ऐसे एक बुक के फॉर्म में हम बना सकते हैं, बिकॉज इंडिविजुअल पेपर्स पे प्रिंटिंग होती थी तब, अब भी होती है, इंडिविजुअल पेपर पे ही होती है, है ना। लेकिन अब बुक के फॉर्म में हम बाइंड कर देते हैं, पहले बुक के फॉर्म में वो बाइंड नहीं होती थी। चलिए नाउ हम लोग अगली स्लाइड पे चलते हैं। अब हमारा ये आ गया दूसरी स्लाइड एंड इस पे हम लोग पढ़ेंगे why China became major major producer of printed material. कहने का मतलब दुनिया में ढेर सारे देश हैं, चाइना में ही प्रिंटेड मटेरियल का डेवलपमेंट सबसे ज्यादा क्यों हुआ? इसके लिए चाइना में ढेर सारे फैक्टर्स हैं। सबसे चले आइए हम देखते हैं सबसे पहले पहला फैक्टर कौन सा जिम्मेदार है। चाइना में सिविल सर्विसेज के एग्जाम होते थे उस समय। आइए थोड़ा सा देखते हैं फिर डिस्कस करेंगे। तो इस पे क्वेश्चन क्या बन सकता है? इस पे क्वेश्चन ही बन सकता है कि why printed materials majorly developed in China only, है ना। आइए देखते हैं। पहला रीजन ये है the imperial state of China. What do we mean by imperial state of China? Imperial state of China मतलब जो कंट्री का हेड होता था वो किंग होता था, वही सुप्रीम कोर्ट होता था, वही लेजिस्लेचर लेजिस्लेटिव बॉडी होता था और वही एग्जीक्यूटिव होता था, king, right. So the imperial state of China was for a very long time the major producer of printed material. Why? इसका रीजन ये रहा, China possessed a huge bureaucratic system. Huge bureaucratic system मतलब जैसे आज हमारी कंट्री में आईएएस होते हैं, आईपीएस होते हैं और भी ढेर सारी अलाइड सर्विसेज होती हैं। हो सकता है आप में से ढेर सारे लोग आईएएस या सिविल सर्विसेज में जाने के आ, की एस्पिरेशन रखते हो, है ना। होता क्या, आप देखिए प्राइम मिनिस्टर, जैसे हम समझाने के लिए बता रहा हूँ, जैसे हमारे कंट्री में डिसीजंस तो प्राइम मिनिस्टर लेते हैं, लेकिन उन डिसीजंस का एक्चुअल जो इंप्लीमेंटेशन होता है कौन करता है? सिविल सर्वेंट्स ही करते हैं, ब्यूरोक्रेसी ही करती है, राइट। उसी तरह जो इंपीरियल स्टेट ऑफ चाइना था, तो जो किंग ने जो भी, एम्परर ने जो भी डिसीजन लिए, तो किंग और एम्परर तो काम थोड़ी करने जाएंगे एक्चुअली, काम उन उन डिसीजंस को इंप्लीमेंट कौन करेगा? ये ब्यूरोक्रेसी ही करती है, आज भी करती है, पहले भी करती थी, है ना। जैसे हमारे यहाँ आईएएस का एग्जाम बहुत यूपीएससी कंडक्ट करती है, बहुत पॉपुलर है लोगों में, है ना। आप लोगों में से कई लोग आगे चल के आईएएस बनेंगे, है ना।
तो क्या हुआ, China possessed a huge bureaucratic system which recruited its personnel through civil services exam. आज भी देखिए हमारे, हमारे भी कंट्री में सिविल सर्विसेज एग्जाम लोग कितनी जी तोड़ मेहनत करते हैं, है ना। तो अब देखिए, अब एग्जाम कंडक्ट होना है तो क्वेश्चन पेपर भी प्रिंट होगा, क्वेश्चन पेपर तो बाद में प्रिंट होगा, उससे पहले जितने लोगों को एग्जाम देना है, एग्जाम में अपीयर होना है, ढेर सारी बुक्स प्रिंट पढ़नी होती हैं, तो ढेर सारी बुक्स प्रिंट होती थी, इसलिए प्रिंटेड मटेरियल और बहुत ज़्यादा चाइना में प्रिंट होने लगा। उसको, अ, you know encouragement मिली क्योंकि बुक्स की डिमांड बढ़ जाएगी, क्योंकि हर कोई चाहता है, जैसे आज हमारी कंट्री में हर कोई चाहता है मैं आईएएस बन जाऊं, मैं आईपीएस बन जाऊं, राइट। तो क्या हुआ, text books for this examination were printed in vast numbers under the sponsorship of the imperial state of China. और जो, अ, चाइना का जो किंग था, जो एम्परर था उस समय, उन सारी बुक्स के प्रिंट होने का जो खर्च होता था वो बेयर करता था, तो कॉमन पीपल को परेशान होने की जरूरत नहीं थी, है ना। फिर देखिए, from the sixteen century the num, अब देखिए ढेर सारे, ढेर सारे चाइनीज बुक्स प्रिंट होने लगे। अब चूंकि आप लोग कभी जब आप लोग, अ, सब, जैसे आप लोग बुक्स देखिए संभाल के रखते हो, है ना, उसी तरह से चाइना में लोग, ये देखिए चाइनीज लिखा हुआ है, मुझे नहीं पता क्या लिखा हुआ है, बट कुछ लिखा हुआ है चाइनीज में, है ना। From the sixteen century the number of examination candidates, sixteen century से देखिए सिविल सर्विसेज का तो, अ, चलन था, चाइना में एग्जाम कंडक्ट कराते थे, बहुत सारे बुक्स की जरूरत पड़ती थी, बट सिक्सटीन सेंचुरी से क्या हुआ, इस सिविल सर्विसेज के एग्जाम में अपीयर होने वाले कैंडिडेट्स का नंबर बहुत ज्यादा बढ़ गया। अब more candidates means more books, more books मतलब प्रिंटिंग, मोर प्रिंटिंग, है ना। चलिए, तो इस पे क्वेश्चन, अ, क्या बन सकता था हम लोगों ने देख लिया। ये मेजर रीजन था चाइना में प्रिंटेड मटेरियल, अ, दुनिया में और भी देश थे लेकिन चाइना में क्यों हुआ, क्यों? क्योंकि चाइना में एक ह्यूज ब्यूरोक्रेसी थी और स्पॉन्सर्ड बाय एम्परर, है ना। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे देखते हैं क्या कुछ है। नेक्स्ट स्लाइड पे है हमारा, अब देखिए अभी हमने पिछली स्लाइड में क्या पढ़ा, हमने पिछली स्लाइड में हम लोगों ने ये देखा कि एक ह्यूज ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम था, सिविल सर्विसेज का एग्जाम होता था, इसलिए प्रिंटेड मटेरियल्स को वहां पे और एनकरेजमेंट मिली, है ना। अब क्या हुआ, केवल यही एक क्लास नहीं था, यही एक रीजन नहीं था चाइना में प्रिंटेड मटेरियल्स जो बहुत ज्यादा बढ़ा, उसके और भी ढेर सारे रीजंस थे। वो मेन रीजन है ये, आ, उसके अलाइड रीजंस हैं, इसको भी देखते हैं और कौन-कौन से रीजन हैं ये भी, है ना। So use of printed got diversified. पहले केवल सिविल सर्विसेज के एग्जाम देने के लिए प्रिंटेड मटेरियल होते थे, अब देखिए किन प्रिंटेड मटेरियल्स अब किन किन, अ, अदर फील्ड्स में यूज होने लगे। आइए देखते हैं। पहला, आपने देखा कि सिक्सटीन सेंचुरी में सिविल सर्विसेज एग्जाम में अपीयर होने वाले कैंडिडेट्स का नंबर बहुत ज्यादा बढ़ गया, वो तो मेजर रीजन था। दूसरा रीजन और क्या हो सकता है, by the seventeen century as urban culture bloomed in China.
राइट। अब जो पढ़े लिखे लोग, आप लोग जानते हैं पढ़े लिखे लोगों की पहली पसंद क्या होती है, विलेजेस से जाके सिटी में। इसलिए चाइना में भी सिटीज का एक्सपेंशन होने लगा, अर्बनाइजेशन होने लगा। क्या हुआ, by the seventeen century urban cultures bloomed in China, the uses of print diversified. इसको समझिए, यूजेस ऑफ print डाइवर्सिफाइड मतलब अब केवल किताबें ही नहीं छपती थी, अब रोमांटिक प्लेस भी छपने लगे। जो ये जो सिविल सर्वेंट्स की वाइफ्स होती थी वो अपनी लाइफ्स के बारे में लिखने लगी। आइए देखते हैं क्या क्या होता था। देखिए, print was no longer use just by scholar officials. ये जो सिविल सर्वेंट्स होते थे केवल वही, पहले तो वही यूज करते थे, लेकिन अब उसके अलावा देखिए कौन कौन से लोग यूज करने लगे। अब देखिए merchants, merchants used print in their everyday life as to collect trade information. अब देखिए, अब मर्चेंट को किस क्वालिटी का, किस क्वालिटी का और किस क्वांटिटी में सामान मंगाना है तो उसका रिकॉर्ड रखना होता है, या जहां जो बायर है उसके यहाँ भेजना होता है, किसको कितना उधार दिया, किसका, किसको कितना माल सप्लाई करना है, इन सब चीजों को प्रिंट लिख करके नोट करके रखा जाने लगा। तो ट्रेडर्स भी, मर्चेंट्स भी प्रिंट का यूज करने लगे। तो पहला हम लोगों ने क्या देखा, स्कॉलर ऑफिशियल्स प्रिंट का यूज करते थे। दूसरा क्या हो गया, मर्चेंट्स यूज करने लगे प्रिंट को। तीसरा, reading increasingly became a leisure activity. Actually होता क्या है, शहरों में लोग ऑफिस ऑफिस में जाते हैं, चार पाँच छह बजे तक सब फ्री हो जाते हैं। जैसे आज हम लोग टीवी देखते हैं, इंटरनेट पे यू, इंटरनेट पे यूट्यूब देखते हैं या गूगल पे सर्च करते हैं चीजें। जब ऊब रहे होते हैं, पढ़ाई में मन नहीं लग रहा होता तो यूट्यूब देख लेते हैं। उस समय यूट्यूब तो था नहीं, फेसबुक भी नहीं था, स्नैपचैट भी नहीं था जो आप लोग यूज करते हैं, राइट। तो लोग क्या करते थे, नॉवेल्स पढ़ा करते थे। चलिए चाइना की बात करते हैं। चाइना में लोग अपने लीजर एक्टिविटी यानी फुर्सत के पल कैसे बिताते थे, अपना सिंपल भाषा में बोले तो अपना टाइम पास कैसे करते थे, आइए देखते हैं। So reading increasingly became leisure activity, the new readership preferred fiction. अब देखिए फिक्शन, जैसे आप लोगों में से कई लोग हैरी पॉटर पढ़ते होंगे और भी अलग अलग स्टूडेंट्स अलग अलग तरह की बुक पढ़ते होंगे, है ना। फिक्शनल नैरेटिव्स, पोएट्री, आप लोगों में से आप लोगों में से कई लोग कविता कविता तो सभी पढ़ते होंगे, बट आप लोगों से कई लोग कविता लिखते भी होंगे। लेकिन उस समय सेवनटीन सेंचुरी चाइना में क्या होता था, लोग पोएट्री लिखते थे। ऑटोबायोग्राफीज, जैसे जितने भी सक्सेसफुल लोग होते हैं उनकी जीवन के बारे में, उनकी जीवन कथा के बारे में आप लोग भी पढ़ना प्रेफर करते होंगे। एंथोलॉजीज ऑफ लिटरेरी मास्टरपीसेस, जैसे जो लिटरेरी जो बहुत ही फेमस कंपोजिशन है, जैसे कोई स्टोरी हो गई या बहुत ही फेमस कोई पोएम हो गई, तो उनको कंपाइल कर लिया जाता था, सारी उनकी एक बुक बना के तब बेची जाती थी, है ना। Anthologies of literary masterpieces and romantic plays, जैसे आप देख सकते हैं रोमांटिक प्लेस जैसे रोमियो और जूलियट हो गई, है ना। आजकल तो हम लोग मूवीज देख लेते हैं, है ना। उस समय तो बुक्स ही एक सहारा थी। अगर आप लोग चाहें तो अपने आ, अपने पेरेंट्स से बात करें, अपने दादाजी से बात करें, उस समय में लोग नॉवेल बहुत ज़्यादा पढ़ा करते थे। आज आजकल तो आप लोग पॉडकास्ट सुन लेते हो या वीडियो देख लेते हो, लेकिन उस समय रीडिंग कल्चर बहुत ज़्यादा थी। आज ज़्यादा दूर नहीं है, आज से करीब पंद्रह बीस साल पहले की बात कर रहा हूँ, है ना। और चाइना में तो ये सेवनटीन सेंचुरी की बात है, बहुत समय पहले की बात है, है ना।
चलिए अब देखिए क्या होता था। Rich women began to read, क्योंकि एजुकेशन इनके लिए वो अफोर्ड कर सकती थी। Rich women began to read and many women began publishing their poetry and plays. तो रिच वीमेन ने पढ़ना शुरू कर दिया तो उनके लिए भी बुक चाहिए, और वो पोएट्री लिखना शुरू कर दिया तो उनकी भी बुक पब्लिश होगी, प्लेस लिखना शुरू कर दिया तो उनकी भी प्ले पब्लिश होगा, है ना। और उतने नहीं, अब देखिए ये जो ये जो स्कॉलर ऑफिशियल होते उन, होते थे, उनकी wives of scholar official publish their works, पढ़े लिखे तो होते ही थे, तो वो भी उनके जो लाइफ के एक्सपीरियंस होते थे वो भी पब्लिश करते थे, पब्लिश करते थे यानी प्रिंट होगा, राइट। इतने नहीं, courtesans wrote about their lives. जो एम्परर होता था चाइना का, उसके दरबार में जो दरबारी होते थे, यू नो राजा के, अब कभी मूवी में आप लोगों ने देखा होगा किंग बैठा होता है, राइट हैंड में एक रो होती है, लेफ्ट हैंड में एक रो होती है, बीच में किंग ऊंचाई पे बैठा होता है। तो कोर्टिजन्स होते थे, है ना, वो आ, किंग को एडवाइस भी करते थे। तो उनकी जो कोर्ट की जो कार्यवाही होती थी, जो एक्टिविटीज होती थी, वो भी अपने एक्सपीरियंसेस बुक के माध्यम से लोगों में शेयर करते थे, है ना। तो चाइना में जो प्रिंट प्रिंटेड मटेरियल इतनी तेजी से बढ़ा, उसका क्या रीजन था? पहला तो हम लोगों ने देखा कि सिविल सर्विसेज का एग्जाम, उसके बाद हम लोगों ने देखा मर्चेंट्स दूसरे नंबर पे, तीसरी नंबर पे क्या हुआ, रीडिंग लीजर एक्टिविटी हो गई। चौथे नंबर पे हम लोगों ने क्या देखा, जो रिच वीमेन थी वो बुक, उन्होंने बुक को पढ़ना शुरू कर दिया, अपने प्लेज लिखने शुरू कर दिए, पोएट्री लिखनी शुरू कर दी। उसके बाद जो स्कॉलर्स की जो वाइफ्स थी, ये देखिए दोनों अलग अलग बात हैं, ये जो स्कॉलर ऑफिसर थे ये उनकी वाइफ्स हैं, ये जो रिच वीमेन है जो मर्चेंट की वाइफ्स हुआ करती होंगी, बिजनेसमैन की वाइफ्स हुआ हुआ करती होंगी, है ना। एंड जो कोर्टिजन्स जो किंग के दरबारी हुआ करते, तो इन सारे फैक्टर्स मिलकर के चाइना में प्रिंटेड मटेरियल को काफी एनकरेज किया, है ना। तो अगर क्वेश्चन आएगा तो आप लोग लिख सकते हैं। और हाँ, एक चीज और, इस पे क्या क्वेश्चन, इस पर्टिकुलर स्लाइड पे क्या क्वेश्चन बन सकता है कि how print got diversified in China. एक बार क्विक रिकैप कर लेते हैं हम लोग। क्विक रिकैप में क्या क्या देखा, स्कॉलर ऑफिशियल मतलब सिविल सर्विसेज एग्जाम तो था ही, उसके स्कॉलर ऑफिशियल आ गए। दूसरे नंबर पे क्या आ गए हमारे, मर्चेंट आ गए। तीसरे नंबर पे क्या आ गए, लीजर एक्टिविटी हो गई, पोएट्री, पोएम, रोमांटिक प्लेज ये सब हो गए। रिच वीमेन पढ़ने लगी, पोएट्री लिखने लगी, प्लेज लिखने लगी। उसके बाद जो कोर्ट के कॉर्टिजन्स होते थे वो अपने कोर्ट की एक्टिविटीज को लोगों के बीच में शेयर करने लगे बुक्स के माध्यम से, है ना। उसके बाद जो स्कॉलर ऑफ स्कॉलर की ऑफिशियल्स होती थी, स्कॉलर ऑफिशियल की जो वाइफ्स होती थी वो अपने एक्सपीरियंस से शेयर करने लगी, है ना। तो इन सब रीजंस की वजह से प्रिंटेड मटेरियल को, प्रिंटेड बुक्स को या प्रिंटेड मटेरियल को बहुत ज़्यादा डाइवर्सिफिकेशन हो पाया चाइना में। आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा है। Now will move to the next slide. अब हमारा आ गया एक एक एनसीईआरटी में एक आ, हमारा पैराग्राफ ये भी है, from hand printing to mechanical printing. अब देखिए चाइना में सभी बुक पढ़ना चाह रहे थे। अब जो wood block printing का मेथड था वो इतना फास्ट नहीं था और बहुत ही एक्सपेंसिव था, तो कुछ न कुछ किया जाना था। तो क्या हुआ, हैंड प्रिंटिंग से मैकेनिकल प्रिंटिंग कैसे शुरू हुई, आइए इस पर भी क्वेश्चन बन सकता है। डिस्कस, इस पे क्वेश्चन क्या बन सकता है, ऐसे बनेगा, discuss डिस्कस ये, हाँ, hand printing and mechanical printing. इस क्वेश्चन इस तरीके से बन सकता है, how hand printing gradually turn into mechanical printing in China, right. और है ना, तो आइए देखते हैं ये कैसे हुआ। अब बुक्स की बहुत ज़्यादा, एक तो इसका मेजर रीजन था कि बहुत ज़्यादा बुक्स की डिमांड हो रही थी, राइट। और जो wood block printing की मेथड था बहुत काफ़ी स्लो मेथड था, बहुत खर्चीला मेथड था, है ना। तो कुछ न कुछ नया है, आ, कुछ न कुछ टेक्नोलॉजिकल इंप्रूवमेंट होनी थी। आइए देखिए क्या हुआ। दिस न्यू रीडिंग कल्चर, हम लोगों ने देखा ना, पोएट्री, पोयम, मर्चेंट्स रिकॉर्ड्स रखते थे, rich women and scholar officers, scholar official की वाइफ्स एंड कोर्टियर्स जो कोर्ट्स में बैठते थे, है ना, रोमांटिक प्लेज, फिक्शनल बुक्स, है ना। क्या हुआ, दिस न्यू रीडिंग कल्चर, आप लोग I hope new reading culture समझ पा रहे हैं, was accompanied by a new technology. अब क्या हुआ, हालांकि प्रिंटिंग की टेक्नोलॉजी शुरू हुई थी चाइना से, लेकिन जब मार्को पोलो 1295 में इसे इटली ले गए तो इटली में इसमें ढेर सारे गुटेनबर्ग, गुटेनबर्ग ने इसमें इसको, इसको इसमें you know नई टेक्नोलॉजी के फॉर्म में इसे इसको बस बेसिकली प्रिंट टेक्नोलॉजी को डेवलप कर दिया गुटेनबर्ग ने, राइट, 1440 के आसपास, है ना। देखिए, western printing techniques and mechanical presses were imported in the late nineteen century. Late nineteen century में, अब देखिए जैसे आप लोगों ने देखा कि सिक्सटीन सेंचुरी में जो सिविल सर्विसेज का एग्जाम होता था उसमें कैंडिडेट्स की संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ गई, जाहिर सी बात है बुक्स की डिमांड बढ़ी होगी। उसके अलावा आप हम लोगों ने पांच छह रीजन और देखे, फाइव सिक्स रीजन हम लोगों ने और देखे, क्यों बुक्स की डिमांड चाइना में बढ़ी, राइट। तो अब wood block printing से वो सप्लाई नहीं हो पा रही थी बुक्स की, बुक्स की डिमांड बहुत ज़्यादा थी, अब बुक्स मार्केट में अवेलेबल ही नहीं थी, है ना। तो क्या हुआ, new reading culture was accompanied by a new technology. और ये न्यू टेक्नोलॉजी कहां से आती है, अब यूरोप से चाइना में आ रही है। Western, western printing techniques and mechanical presses were imported in the late nineteen century as, कैसे, western powers establish their outposts in China. और शंघाई, जैसे हमारे फाइनेंशियल कैपिटल मुंबई है, उसी तरह चाइना की फाइनेंशियल कैपिटल है Shanghai. Shanghai became the hub of the new printing culture, one marker में आ सकता है। To the western style schools, Shanghai became the hub of new printing culture catering to the western style schools. China में वेस्टर्न स्टाइल स्कूल ढेर सारे खुलने लगे आ, अपनी लेट नाइनटीन सेंचुरी में। उसके बाद इसी वजह से from hand printing there was now a gradual shift, a gradual shift to the mechanical printing. तो इस पे भी एक क्वेश्चन बन सकता है कि कैसे चाइना में ग्रेजुअल शिफ्ट कैसे और क्यों, है ना। कैसे में क्या हम लोग लिखें, कैसे में आप लोग लिख सकते हैं कि वेस्ट से मैकेनिकल वेस्ट की टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करके चाइना ने ग्रेजुअली जो मैनुअल हैंड प्रिंटिंग थी उससे मैकेनिकल प्रिंटिंग हो गया, है ना। और क्यों में आएगा, क्योंकि बुक्स की डिमांड बहुत ज़्यादा थी, है ना। चलिए हम लोग अब नेक्स्ट स्लाइड पे मूव करते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग बात करें, देखिए प्रिंटेड मटेरियल अब चाइना में था, अब देखिए चाइना से प्रिंटेड मटेरियल जाएगा Japan. आप लोग जानते हैं कि चाइना अगर यहाँ पे है तो Japan यहाँ पे है, नज़दीक ही है, राइट। देखते हैं अब क्या हो रहा है, print in Japan. अब Japan में print कैसे पहुंचा, इस पे भी क्वेश्चन बन सकता है। क्वेश्चन क्या बनेगा, discuss the development of print culture in Japan. आइए देखते हैं। देखिए बुद्धिस्ट मिशनरीज, जैसे हम लोगों से पोर्चुगीज मिशनरीज जो थे वो पोर्चुगल से प्रिंटिंग की टेक्नोलॉजी लेकर गोवा में आए थे सिक्सटीन मिड सिक्सटीन सेंचुरी में। उसी तरीके से यहां से Buddhist missionary from China introduced hand printing technology. Hand printing technology मतलब वही जो अभी मैंने करके दिखाया, wood block printing, है ना, इनटू Japan अराउंड। अब देखिए चाइना में जो बुक्स की प्रिंटिंग का कल्चर शुरू हुआ था वो शुरू हुआ था एडी एडी 594 में, यानी आज से कितने साल पहले, आज से 1700 इयर्स पहले, 1700 इयर्स पहले से ही चाइना में बुक्स छप रही हैं, राइट। अब तो ऑलमोस्ट कितने कितने इयर्स आप देख लोग देख लीजिए, ऑलमोस्ट 170 इयर्स के आसपास के बाद ये कहाँ पहुंचती है, Japan में, है ना। Japan में पहुंची 760 या 770 के आसपास। अब क्या हुआ, the oldest Japanese book, one marker आ गया आपका, the oldest Japanese book printed in AD 868। एक चीज आप लोग ध्यान दीजिए, Japan में प्रिंटिंग कब पहुंची, 768 और 770 में। ऑलमोस्ट 100 इयर्स के बाद प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी, मतलब उस समय चीजें कितनी स्लो मूव किया करती हैं। आज तो हमें 30 मिनट्स में पिज्जा मिल जाता है, तो हमारे आदतें बिगड़ गई, हमें हर चीज़ फटाफट चाहिए होता है, राइट। देखिए चीज़ें, लोग कितने पेशेंट रहे होंगे, जनरेशन निकल जाती थी 100 ईयर्स। देखिए प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी आ गई 768 में, लेकिन पहली बुक कब प्रिंट हुई Japan में, 868 में। और पहली बुक कौन सी थी, डायमंड सूत्रा। और इसमें केवल सिक्स शीट्स थी, केवल छह पेजों की। आप लोग कहोगे सर छह पेज की कौन सी किताब होती है, है ना। And wood cut illustration, wood cut illustration मतलब ये वुड से केवल, वुड ब्लॉक से केवल प्रिंटिंग ही नहीं तो थी, वुड पे फ्लावर वगैरह की कार्विंग हो जाती थी, फिर पेपर पे प्रिंट कर देते थे, उससे पिक्चर भी बनती थी, वुड ब्लॉक की हेल्प से पिक्चर पेंटिंग्स भी बनती थी, राइट। चलिए तो इस पे हमारा वन मार्कर बन सकता है, हम लोगों ने देख लिया। The oldest Japanese book printed in, कब प्रिंट हुई ये देख लीजिए, ये भी आ सकता है। और कौन सी बुक प्रिंट हुई, तो डायमंड सूत्रा हो गई। और इसके बारे में टू मार्कर अगर आएगा तो आप लोग ये भी लिख सकते हैं, इसमें सिक्स शीट्स थी और इस पे वुड कट इलस्ट्रेशन यानी पिक्चर प्रिंट हुई थी वुड, जैसे वुड वुड का ये ब्लॉक है, अब देखिए जैसे ये वुड का ब्लॉक है, ये देखिए सपोज ये वुड का ब्लॉक है, तो इसमें मान लीजिए फ्लावर बना दिया है ना। I am very good at drawing, <laughs> है ना। तो इसको पेपर पर प्रिंट कर दिया, तो इस तरीके से, है ना। चलिए आगे देखते हैं। Pictures were printed on textile. और ऐसा पिक्चर कहाँ कहाँ प्रिंट होती थी, जैसे मैंने अभी वुड ब्लॉक का एक थोड़ा सा बनाया अच्छा सा, है ना, आप लोग हंस रहे होंगे। तो वुड ब्लॉक इसी तरह से अलग अलग, कभी फ्लावर का बना दिया, कभी कुछ बना दिया, है ना। तो क्या होता है, ये पिक्चर कहाँ कहाँ प्रिंट होती थी, टेक्सटाइल यानी कपड़ों पे। जैसे कि आज अब देखिए टी शर्ट पे चीज़ें प्रिंट होती हैं, टी शर्ट पे क्रिकेट की, क्रिकेट का बैट और बॉल प्रिंट होता है, क्रिकेट पे कुछ भी आप मतलब टी शर्ट्स पे कुछ भी प्रिंट करा सकते हैं आप, है ना। तो उस ये वो उस समय से होता चला आ रहा है Japan में। प्रिंटेड टेक्सटाइल पे भी प्रिंटिंग होती थी, आ, है ना। प्रिंटिंग शर्ट्स भी हम लोग पहनते हैं। प्लेइंग कार्ड्स, हम Japan की बात करें तो वो उसमें कहाँ कहाँ प्रिंटिंग होती थी पिक्चर्स, वुड ब्लॉक से टेक्सटाइल पे होती थी। प्लेइंग कार्ड्स, ताश के पत्ते तो आप लोग खेलते होंगे दीपावली पार्टी पे, राइट, वैसे भी खेलते होंगे ताश के पत्ते। And paper money, paper money तो आप लोग जानते ही हैं, है ना, ठीक है। उसके बाद in medieval Japan poets, poets and prose writers, poet, poets and prose writers आप लोग जानते हैं, वर रेगुलरली पब्लिश्ड, तो है ना, पोएम, पोएम और प्रोज रेगुलरली पब्लिश होती थी। And books were cheap, Japan में, मेडिवल Japan में बुक्स वर चीप। क्यों? क्योंकि अब देखो ना उनके यहाँ, हम क्या बोलेंगे इसे, एट्थ सेंचुरी, एट्थ सेंचुरी में ही पहुंच गया था प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी, है ना। हालांकि प्रिंटिंग होना नाइन्थ सेंचुरी से शुरू हुई थी, नाइन्थ सेंचुरी के सेकेंड हाफ में, है ना। चीप एंड एबंडेंट। अब इसमें एक चीज नोटिस करने वाली ये है, एक तो ये एरा हो गया Japan का, दूसरा क्या हुआ कि वहां पे अब वुड ब्लॉक की हेल्प से पिक्चर्स प्रिंट होने लगी, तो उससे और भी डाइवर्सिफिकेशन हुआ प्रिंट में। आइए देखिए क्या क्या हुआ। इसको इस पांचवें छठे पॉइंट को, पांचवें पॉइंट में ए बी मैंने जानबूझ के बनाया है, क्योंकि ये एक तो हो गया कि वुड ब्लॉक से लेटर्स की कार्विंग करके लेटर प्रिंट हो रहे हैं, दूसरा क्या हो गया पिक्चर्स प्रिंट होने लगे वुड ब्लॉक से। क्या हो रहा था, printing of visual material. Visual material मतलब जैसे वुड ब्लॉक पे जैसे मैंने फ्लावर बना के दिखाया आप लोगों को, अब इसी तरीके से विजुअल मटेरियल्स प्रिंट होने लगे वुड ब्लॉक की हेल्प से। Printing of visual materials, printing of visual materials led to interesting publishing practices. अब क्या क्या प्रिंट होने लगे, ध्यान दीजिए आप लोग। In the late eighteenth century in the flourishing urban circles at Edo, Tokyo को पहले एडो बोला जाता था, है ना, later to be known as Tokyo, Japan की कैपिटल। इलस्ट्रेटेड कलेक्शंस, किस चीज की, किस किस चीज की illustrated collections of paintings depicted, क्या पेंटिंग्स में क्या क्या डिपिक्टेड होती थी, एलिगेंट अर्बन कल्चर इन्वॉल्विंग, अब पेंटिंग किन की किन की बनती थी वुड ब्लॉक से, आर्टिस्ट की, कोर्टिजन्स की एंड टी हाउस गैदरिंग्स की, राइट। एक टी हाउस गैदरिंग की आप लोगों को दिखाता हूं, यहाँ पे आप लोग देख लीजिए टी हाउस गैदरिंग का एक।
मेरे ख्याल से इसमें है कि बाद वाले पे है, बाद वाले स्लाइड में है, ये लोग दिखाता हूँ आप लोगों को। टी हाउस गैदरिंग, ये देखिए, ये रहा इस स्लाइड पे है, ये टी हाउस गैदरिंग बेसिकली ये तो घर का है। अब देखिए ये जो हेड ऑफ द हाउस हैं अंकल जी बैठे चाय पी रहे हैं और बाहर देख रहे हैं क्या हो रहा है। और ये देखिए घर की लेडीज़ काम कर रही हैं, ये देखिए। तो इस तरीके से आ, ये पेंटिंग्स हैं। और ये जो हम लोगों ने अभी डायमंड सूत्रा हम लोगों ने पढ़ा था, है ना, जापानीज बुक जो 868 में लिखी गई थी, जिसमें सिक्स पेजेस थे। तो डायमंड सूत्रा का एक पेज है। और डायमंड सूत्रा को क्या बोलते हैं, the story of the world's earliest dated printed books, यानी जिसके बारे में एग्जैक्टली नॉलेज है कि वो कब प्रिंट हुई, है ना। चलिए उस स्लाइड पे बैक चलते हैं और फिर देखते हैं क्या हम लोग पढ़ रहे थे। हाँ, हम लोग ये पढ़ रहे थे, हाँ पांचवा पॉइंट पढ़ते हैं। पांचवा पॉइंट हमारा क्या था कि in the late eighteen century in the flourishing urban circles at Edo क्या होता था, इलस्ट्रेटेड कलेक्शंस, यानी बुक्स पे केवल अक्षर ही प्रिंट नहीं होते थे, लेटर ही प्रिंट नहीं होते थे, पिक्चर्स भी प्रिंट होते थे। इंटरेस्टिंग लगता है ना, जैसे आप लोगों की एनसीईआरटी बुक्स में पिक्चर प्रिंट होता है, या जैसे मेरी स्लाइड में पिक्चर्स होता है तो आप लोगों को देख करके ज़्यादा समझ में आता है ना। वैसे साइकोलॉजी भी करती है, ह्यूमन ब्रेन की साइकोलॉजी है कि प्रिंटेड मटेरियल हम देख करके ज़्यादा सीखते हैं, समझते हैं, है ना। तो paintings depicted as elegant urban culture, और उसमें आर्टिस्ट की पिक्चर बनी होती थी, कोर्टिजन्स की एंड टी हाउस गैदरिंग्स की पिक्चर बनी होती थी। अब ध्यान दीजिए, उस समय के Japan में लाइब्रेरीज एंड बुक स्टोर्स, क्योंकि हर कोई बुक को अफोर्ड नहीं कर सकता, आज भी अफोर्ड नहीं कर सकता, एक फैक्टर होता है। दूसरा होता है कि हर बुक अवेलेबल भी नहीं होती कई बार मार्केट में, तो हमें लाइब्रेरी जाना ही पड़ता है। तो Japan में भी लोग जाते थे। Libraries and book stores were packed with hand printed materials, wood block वाला, वेरियस टाइप्स ऑफ बुक्स। अब देखिए बुक्स किन किन टॉपिक्स पे होती है, books on women, musical instruments पे बुक्स होती थी, राइट, कैलकुलेशंस पे, आप लोग इलेवंथ में जाएंगे तो कैलकुलेशन पढ़ेंगे अकाउंट्स में, टी सेरेमनी, और सबसे इंपॉर्टेंट देखिए फ्लावर अरेंजमेंट्स, कैसे घर को सजाएं, फ्लावर अरेंजमेंट, और सबसे बड़ी बात प्रॉपर एटिकेट, अच्छी आद प्रॉपर एटिकेट्स, अलग अलग सिचुएशंस में अलग अलग एटिकेट्स होते हैं कि किसी से मिलें तो कैसे बात करें, confident body language and proper etiquette and cooking. पहले कुकिंग की आप अपनी आ, मम्मा या दादी से बात करिए, लोग पहले कुकिंग पे बुक्स पढ़ते थे, ज़्यादा पहले की बात नहीं है, पंद्रह बीस साल पहले लोग कुकिंग पे बुक्स पढ़ते थे या नॉवेल्स वगैरह बहुत ज़्यादा पढ़ते थे, है ना, आप लोग भी पढ़ते होंगे कभी कभी। एंड फेमस प्लेसेस, आज देखिए जैसे कि आज तो हम इंटरनेट पे जाके सर्च कर लेते हैं भाई थाईलैंड जाना है या यूके जाना है या यूएस जाना है। पहले लोग बुक्स पढ़ते थे कि यूके में जाना है तो कौन कौन सी प्लेसेस हैं विजिट करने की, कहाँ पे स्टे करना है, किस होटल या किस लॉज में, आज तो सब इंटरनेट पे मिल जाता है, है ना। तो इन टॉपिक्स पे जो Japan में बुक्स होती थी, इन टॉपिक्स पे बुक्स पढ़े, इसको आप लोग जरा ध्यान दे लीजिएगा, रीजनिंग और असर्शन असर्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक चीज़ आप लोगों से शेयर करना चाह रहा था कि ये जो स्लाइड है इसका पीडीएफ के फॉर्म में आपको लोगों को नोट्स मिल जाएगा, तो परेशान होने की जरूरत नहीं है।
बोलना ये चाह रहा हूं कि आप लोग एनसीईआरटी की हर लाइन को बहुत ध्यान से पढ़िए, क्योंकि वन मार्कर ट्वेंटी आएंगे। और अच्छी बात क्या है कि इस ट्वेंटी में से पूरा ट्वेंटी आप स्कोर कर सकते हो। तो एनसीईआरटी की हर लाइन भगवान का शब्द मान लो, मतलब we can't afford to you know ignore even a single line, क्योंकि हो सकता है उसी लाइन से क्वेश्चन बन जाए, है ना। चलिए अगली स्लाइड पे चलते हैं और देखते हैं क्या कुछ है। अब हमारा इस चैप इस अब हमारी लास्ट स्लाइड है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि उस पर क्वेश्चन आता है, इस पर क्वेश्चन आता है write a short note on Ukiyo, और ये शॉर्ट नोट थ्री या फोर मार्क्स का आता है। तो इसे आइए ध्यान से पढ़ते हैं और देखते हैं क्या कुछ है। कितागावा, कितागावा उतामारो, ये बहुत ही फेमस आर्टिस्ट थे। एडो यानी टोक्यो में पैदा हुए थे 1753 में, ये डेट्स आप लोग याद रखिए, एडो भी याद रखिए, है ना। Was widely known for his contribution to an art form called Ukiyo. Ukiyo मतलब क्या होता था? Pictures of the floating world और depiction of ordinary human experiences. जैसे अभी मैंने दिखाया कि ये जो कितागावा उतामारो थे, ये जो ऑर्डिनरी ह्यूमन एक्सपीरियंस होते थे अर्बन लाइफ के, उस पे पेंटिंग्स बनाते थे, उस पे हाँ उस पे वो टॉपिक्स होते थे इनकी पेंटिंग के। फिर से रिपीट कर रहा हूं, ये ये वाला चीज आप लोग, depiction, depiction of ordinary human experiences, इससे क्या होता था, हर व्यक्ति रिलेट कर पाता था इनकी पेंटिंग से, राइट। हम्म, तो दूसरा पॉइंट देखते हैं, ये है कितागावा उतामारो, आप लोग देख सकते हैं, है ना। Depiction of ordinary human experiences, इसको तो आप लोग याद ही कर लीजिए। उकियो, उकियो में क्या होता था, इसे पढ़ेंगे उकियो, उकियो में क्या होता था, depiction of ordinary human experiences होता था, इसे याद रखिए। These prints travel to the contemporary US and Europe, ये देखिए कितने फेमस रहे होंगे ये, अपने अपने आ, अपने टाइम के बहुत बड़े आर्टिस्ट थे ये जापान के, हाँ, US and Europe, and influenced artist like Manet, Monet and Van Gogh. अब देखिए publishers like Tsutaya, Juzaburo identified subjects, एक टॉपिक चूज कर लिया कि किस टॉपिक पे पेंटिंग बननी है। फिर क्या करते थे वो, commissioned artist who drew the theme in outline, उनको कुछ पैसे पे करके आ, उनको हायर करते थे, है ना। वो क्या करते थे, उनको टॉपिक बता दिया, सब्जेक्ट बता दिया कि भाई लैंडस्केप का बनेगा या नेचुरल ब्यूटी का बनेगा, क्या भी क्या पिक्चर बनानी है, क्या मतलब एक आउटलाइन वो ड्रॉ करेंगे किस टॉपिक पे पेंटिंग बननी है, है ना। तो identify subject and commissioned artist who drew the theme in outline. उसके बाद क्या होता था, then a skilled wood block carver, अब उनके इसके ये मिल गया, द थीम इन आउटलाइन मिल गया, तो इस उसको क्या करेगा, जैसे मैंने समझाया था, क्या करेगा, अब मान लीजिए ये वुड ब्लॉक है, इस पे वो पेस्ट कर देगा, है ना, उस, उस जो आउटलाइन को है, जो भी पेंटिंग बनी उसको इस पे पेस्ट कर देगा, है ना। ये सब, सब मान लीजिए थोड़ी देर के लिए कि वुड ब्लॉक है, हालांकि ये वुड ब्लॉक नहीं है, है ना, ठीक है, ऑलराइट। तो then a skilled wood block carver pasted the drawing on a wood block and carved a printing block. अब बीच बीच की जो अननेसेसरी लकड़ियां हैं, लकड़ियों के टुकड़े हटा दे के सपोज फूल की इमेज आ गई, तो अननेसेसरी जो लकड़ी थी उसको हटा दिया। उस, उस प्रोसेस में क्या होता था, जो ओरिजिनल पेंटिंग होती थी वो डिस्ट्रॉय हो जाती थी, है ना, क्योंकि उसके ऊपर पेस्ट करते थे वो कट छट जाती थी, कट फट के खराब हो जाती थी। Then a skilled wood block carver pasted the drawing on a wood block and carved. अब कार्विंग के प्रोसेस में क्या होगा, जो पेस्टेड है थीम या आउटलाइन वो कार्विंग के टाइम पे खराब हो जाएगी ना। Reproduce the print, print painter's line. क्या होता है, in this process the original drawing would be destroyed and only prints would survive. दोस्तों आई होप आप लोगों को समझ में आया। मिलते हैं बहुत जल्दी एक और इंटरेस्टिंग और अच्छी वीडियो के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।